नाम Vishwanath Wanjari है। आपके लिए Pi Network का update लेके आया हूँ और ये Mainnet kya hota hai इसके बारे में पूरी जानकारी अभी आपके सामने पेश करता हूँ। मुझे सबका धन्यवाद और जिन लोगों ने नहीं किया प्लीज़ जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। इसके बारे में विस्तृत जानकारी दूंगा। मेरा एक फ्रेंड है जिन्होंने Mainnet के बारे में पूछा, तो मुझे एक आ, ऐसा लगा कि इस तरीके से बहुत मेरे भाई बहन और बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हो गए कि जिनको Mainnet के बारे में शायद ही पता हो, या जिनको पता है तो वो लोग हैं। तो आपके लिए मैं Mainnet kya hota hai इसके बारे में बता देता हूँ। तो उसके पहले आपको जानना ज़रूरी है कि Mainnet होता क्या है और Mainnet के पहले Testnet होता क्या है। तो इसमें जैसे Pi Network ने सबसे पहले जो फेज़ वन में लॉन्च हुआ था, तो मार्च 14 मार्च 2019 में लॉन्च हुआ था। उस समय ये फेज़ वन चल रहा था और फेज़ वन के बाद में जब फेज़ टू में गया, मतलब नेक्स्ट ईयर में 14 मार्च 2020 में, जब 2020 में जब Testnet आया, तो Testnet का मतलब ये होता है कि आ, इसमें जो भी बग्स है उसको किस तरह से क्लियर किया जाए, या जो भी गलतियां है, या जो भी जिस प्रकार का बग्स आया है, या जो भी एक कमतरता है उसको solved किया जाता है। एक तरह का ये test and trial package होता है। अभी मैं आपको एक तरह से छोटा सा उदाहरण देना चाहूँगा कि जैसे कि जियो जब आया था 2015 में, बट उसके पहले 2014 में उसका Testnet चल रहा था। Testnet का मीनिंग ये होता है कि test and trial. तो उन्होंने क्या किया था जियो ने कि सबसे पहले अपने एम्प्लॉयज़ लोगों को सिम बांटा था फ्री में। तो उसने ये चेक करना चाहता था कि मेरा नेटवर्क सही है क्या नहीं है, डाउनलोडिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है, स्पीड कैसे मिल रहा है और लोगों को ये इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो रही है। तो सबसे पहले उसने वो क्लियर किया। तो उन्हीं के एम्प्लॉयज़ ने उनको सजेस्ट किया कि भाई स्पीड अच्छा चल रहा है बट वीडियो स्ट्रीमिंग हो रहा है, बहुत सारे प्रॉब्लम हो रही है, कंजेक्शन आ रहा है, कभी-कभी कॉल कनेक्ट करने के बाद डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो ये सारे बग्स को क्लियर करने के लिए उनको ये Testnet ज़रूरी है।
तो उसी प्रकार का एक छोटा सा उदाहरण मैं आपको और देना चाहूँगा कि अगर कोई सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर पर्सन कोई सॉफ्टवेयर बनाता है डेवलपर्स, तो वो सबसे पहले क्या करता है कि वो डेवलपर्स किसी फ्रेंड्स को या किसी कलीग्स को बोलता है कि भाई ये मैंने सॉफ्टवेयर बनाया है, प्लीज़ इसको एक बार चेक कर ले, इसमें कोई बग्स है क्या, कोई परेशानी है क्या, अगर कोई परेशानी है तो प्लीज़ शेयर करें मुझसे, मैं उसको और दूर करने का प्रयास करूँगा। तो ये टेस्ट नेट है। अभी हम बात, हाँ, आपको जियो का वो टेस्ट नेट क्लियर हुआ और उसके बाद दिसंबर 2015 में लॉन्च हुआ 4G, और 4G launch होने का मतलब है कि वो Mainnet क्लियर हो गया, हो चुका है। Mainnet का मतलब होता है कि एप्लीकेशन तैयार करते हो वो पूरी तरह से रेडी मोड में है। तो ये Pi Network का जो कॉइन आया है, इन्होंने Mainnet लाने के पीछे यही कारण है कि इनका जो टेन प्लस मिलियन मतलब एक करोड़ लोग हो चुके हैं, तो इन्होंने पहले ही वाइट पेपर में बोला था कि हम Mainnet 2020 में लाएंगे या 2021 में हम उसको हम पेश करेंगे आपके सामने। तो इसका मतलब ये है कि Mainnet अभी ये cryptocurrency blockchain में लिस्टेड होने के लिए तैयार है। मतलब कि इसके सारे बग्स, सारे प्रॉब्लम्स सॉल्व हो चुके हैं। अभी सिर्फ बस जो भी आएगा वो अपडेट आएगा, रिव्यू आएगा Mainnet में। Mainnet में एक DCCE करके प्रशिक्षण संस्था रहती है, वो भी उसको क्लियर करती है और उसमें बहुत सारे टेस्टिंग होते हैं और टेस्टिंग में भी क्लियर होने के बाद ये Mainnet आता है। तो Pi Network ने आपके सामने ये Mainnet लाने लाने का मतलब ये है कि अभी मार्च में ये लिस्टेड होने के लिए तैयार है। तो मेरे सारे फ्रेंड्स लोगों को बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। अभी तो खुशी का माहौल बन गया है कि Mainnet आ चुका है। इसका मतलब कि एक्सचेंज पे ये फुल तरह से फुल पोजीशन में रेडी है और आपके जितने भी पायोनियर्स हैं उनके कॉइन्स कलेक्ट किए हुए उनका पूरा पूरा बेनिफिट मिलेगा। तो thank you very much. आप सभी को पाइन Mainnet का अर्थ समझ गया होगा। Thank you very much और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। हमारे चैनल का नाम है Vishwanath Wanjari. Thank you very much.